नमस्कार किसान बंधुओं, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Viju Baba infotech पर। मैं आपका किसान मित्र विजय धाकड़ आप सभी का मेरे YouTube channel पर स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं, मेरे द्वारा इस YouTube channel के माध्यम से खेती किसानी से जुड़ी छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचाई जाती है। उसके साथ मैं आपके लिए लाता रहता हूं मंडी भाव डेली अपडेट, जिसके कारण आप घर बैठे अपने माल का अंदाज़ा लगा सकते हैं और भाव जान सकते हैं। तो इसी कड़ी में आज हम लाए हैं आपके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट। जी हाँ दोस्तों, फसल बीमा संबंधित। तो हम बात करेंगे आज की फाइनली बीमा हमें कितना मिलने वाला है, जो कि परसों से हमें बीमा राशि मिलने वाली है, तो वह कितनी मिलने वाली है, आपको लिस्ट कहाँ से मिलेगी और इस बार जो है बीमा कितना आया है। तो इन तीन टॉपिक पर हम बात करेंगे और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि लिस्ट किस प्रकार से तैयार की गई है, किस पैटर्न पर लिस्ट तैयार की गई है। तो वीडियो के साथ आप अंत तक बने रहिए और वीडियो को लाइक जरूर करें किसान भाइयों, अपने किसान भाइयों को शेयर जरूर करें। और यदि आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं और आगे भी इस प्रकार की जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, पास आए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो फाइनली किसान भाइयों, हम बात करते हैं कि इस बार खरीफ सीजन का बीमा जो है पिछली वर्ष का कितना आया है। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी खुशखबरी हमें देखने को मिल रही है, क्योंकि सात से आठ हज़ार रुपये प्रति बीघे के आधार पर हमें यहाँ पर बीमा राशि मिलने वाली है। और दोस्तों, यह बीमा राशि सात से आठ का एक मैं एवरेज बता रहा हूँ। किस ज़िले में अगर ज़्यादा नुकसान हुआ है तो वहाँ नौ हज़ार तक भी राशि मिल सकती है, और किस ज़िले में अगर कम नुकसान हुआ है तो वहाँ छः हज़ार भी बीघे के मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों फाइनली अगर हम बात करें तो सात से आठ हज़ार रुपये के आधार पर हमें यहाँ पर फसल बीमा की राशि मिलने वाली है। वहीं दोस्तों, अब हम बात करते हैं लिस्ट की कि लिस्ट हमें कहाँ से मिलेगी और हम लिस्ट में अपना नाम कैसे देखें, ग्राम स्तर पर मिलेगी, तहसील स्तर पर मिलेगी या फिर ज़िले के स्तर पर मिलेगी। तो किसान भाइयों, तीनों ही स्तर पर लिस्ट को तैयार किया गया है। तहसील स्तर पर जो है किसानों का आवंटन किया गया है और वहीं ग्राम स्तर पर जो है ग्राम पंचायत के स्तर पर लिस्ट को तैयार किया गया है। एक ग्राम पंचायत में जितने भी किसान लोग शामिल हैं वहाँ उस गांव के, पार्टिकुलर उस गांव के, तो उनको उस लिस्ट में शामिल किया गया है। चाहे उनका अकाउंट किसी अदर बैंक में हो, लेकिन ग्राम पंचायत के आधार पर यदि लिस्ट तैयार होती है तो समस्त उन गांव के जो नागरिक हैं उनको उसमें शामिल किया जाता है जिन्होंने फसल बीमा करवाया था। तो किसान भाइयों, यह जो लिस्ट है पूरी तरीके से तैयार हो चुकी है और परसों के दिन अपने को बीमा राशि का जो लाभ है वो मिलने वाला है। तो इस बार अच्छी खासी बीमा राशि सभी किसानों के पास आई है, मैं आप सभी को बधाई देता हूँ। और दोस्तों, जो फसल बीमा लिस्ट है वह हम जिला कृषि कार्यालय, तहसील कृषि कार्यालय, जो क्षेत्रीय कार्यालय रहता है वहाँ से हम उसको मंगवा सकते हैं और वहाँ जाके अपना नाम भी देख सकते हैं। किसान भाइयों, ग्राम पंचायत में लिस्ट पहुंचने में थोड़ी सी देरी हो सकती है, लेकिन दोस्तों लिस्ट आएगी ज़रूर, आप थोड़ा सा अपडेट रहे तो आप वहां से भी वो लिस्ट देख सकते हैं।
किसान भाइयों, सोसाइटी में जिन किसानों का खाता है उनका भी बीमा इसी के साथ डलेगा और वहाँ पर भी लिस्ट जो है पहुँच चुकी है। तो आप थोड़ा सा अपडेट रहिए, क्योंकि मैं इसलिए आपको कहना चाहूँगा क्योंकि सोसाइटी का जो काम रहता है वो थोड़ा सा अभी भी ऑफलाइन है और रजिस्टरों में जो है कागजी कार्रवाई चलती है। तो आप थोड़ा अपडेट रहे, क्योंकि फसल बीमा जो है ये ऑनलाइन आने वाला है, बैंकों के थ्रू आने वाला है और सोसाइटी का जो काम है वो अभी भी ऑफलाइन चलता है। तो आपको थोड़ा सा अपडेट रहना पड़ेगा, यहाँ पर सोसाइटी के अधिकारियों के संपर्क में रहना पड़ेगा और उनसे लगातार इस बारे में जानकारी आपको लेने लेते रहना पड़ेगी, क्योंकि फसल बीमा आ चुका है और आपके खाते में जो राशि है वो ट्रांसफ़र होने वाली है। तो किसान भाइयों, चलिए अब हम उस लिस्ट को देख लेते हैं कि किस पैटर्न पर जो है हमें यह लिस्ट बनाई गई है और किस आधार पर हमें बीमा मिलने वाला है। तो किसान भाइयों, एक लिस्ट आई है मेरे पास जो कि आप देख सकते हैं। इस प्रकार से आपको लिस्ट मिलेगी और इसमें अगर हम देखेंगे तो सबसे पहले जो है फार्मर का नाम आएगा, उसके बाद फार्मर के पिताजी का नाम रहेगा, उसके बाद यहाँ पर ज़िला हमें देखने को मिलेगा, तहसील स्तर पर यहाँ पर आगे कॉलम में दिया गया है, उसके बाद विलेज का नाम रहेगा और जहाँ तक हमें आगे कॉलम में देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर हमें जो बीमा राशि अलॉट हुई है वह हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी। उसके बाद आपको ब्रांच जो I F S C code है यह यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये जो लिस्ट है यह ज़िले के आधार पर बनाई गई है और काफ़ी बड़ी है। तो आपको अगर ये ऐसी लिस्ट मिलती है तो आप इसको इसमें अपना नाम ढूंढने के लिए परेशान मत होइएगा। आप जब ये लिस्ट देखेंगे तो आपको एक पीडीएफ फॉर्म में इस लिस्ट को ओपन करना है और जहाँ से आप ओपन करेंगे तो ऊपर आपको एक सर्च बार दिख जाएगा। तो यहाँ सर्च करेंगे आप जो भी आपकी तहसील लगती है। उदाहरण के तौर पे मैं कुछ भी डाल देता हूँ यहाँ पर, जैसे कि हम के हमको जो है उज्जैन ज़िले का देखना है तो मैंने उज्जैन डाल दिया। तो किसान भाइयों, यहाँ पर समस्त उज्जैन ज़िले में जो किसान बंधु है उनका जो है यहाँ पर नाम शो हो जाएगा, ये जो कलरफुल हो जाए हो जाएगा। तो आप यहाँ से अपना नाम देख सकते हैं, अपने जो है जिस किसी नाम से बीमा आपने करवा रखा है तो उनका नाम यहाँ से अपन देख सकते हैं और जो आगे है यहाँ पर बीमा राशि भी अपन देख सकते हैं कि कितना बीमा अपने को अलॉट हुआ है। तो किसान भाइयों, यह जो लिस्ट है आप अपने स्तर से अपने पास मंगवा लीजिएगा। मेरे पास इतना समय नहीं रहता है कि मैं आप सभी किसान भाइयों के लिए ये लिस्ट अवेलेबल करवा पाऊँ, लेकिन दोस्तों मेरे को उम्मीद है कि आप इतना तो कुछ कर लेंगे। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में बस इतना सा ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने किसान भाई के साथ शेयर कीजिए और इसी प्रकार की नई नई अपडेट आपके मोबाइल पर पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके पास आए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि नए नए वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए दोस्तों, अब दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।